झारखंड में चुनाव की घोषणा और आचार संहिता लगने से पहले आरोप प्रत्यारोप का दौर लगातार जारी है। झारखंड मुक्ति मोर्चा ने भारतीय जनता पार्टी पर जमकर हमला बोला है। BJP द्वारा संथाल परगना में उठाए जा रहे बांग्लादेशी घुसपैठ मामले पर संथाल परगना से झारखंड मुक्ति मोर्चा के नेता और सांसद vijay hansda ने कहा है कि BJP पहले यह दिखाए कि संथाल परगना में कहां पर घुसपैठ है। वहीं vijay hansda ने कहा है कि यह सब चुनावी प्रोपेगेंडा है। चुनाव आते ही BJP को झारखंड में घुसपैठ दिखाई दे रही है। देखिए पूरी रिपोर्ट।
झारखंड विधानसभा चुनाव से ठीक पहले आरोप प्रत्यारोप का दौर जारी है। सत्ता पक्ष हो या विपक्ष, लगातार क्षेत्रों का दौरा कर रहे हैं। झारखंड मुक्ति मोर्चा की जो सरकार है, यानी hemant soren की सरकार है, महिलाओं को लेकर मैया सम्मान योजना लागू की है, महिलाओं को सौगात दे रही है। लेकिन दूसरी ओर भारतीय जनता पार्टी उसी की पैरेलल में गोगो दीदी योजना लेके आएगी। जब उसकी सरकार बनेगी तब वो महिलाओं को इसकी सौगात वो देंगे। तमाम मुद्दों को समझेंगे हम। vijay hansda जो साहेबगंज से सांसद है, बड़े चेहरे भी हैं और चुनाव में लगातार आरोप प्रत्यारोप का भी दौर है, देखा जा रहा है। लेकिन डेमोग्राफी की जो बात करती है भारतीय जनता पार्टी या फिर बांग्लादेशी घुसपैठ को सरकार छूट दे रखी है, चूंकि आप संथाल से हैं, एक बड़े चेहरे भी हैं पार्टी के और आप सांसद भी लगातार रहे साहेबगंज से, तो क्या लगता है राजमहल में वाकई में इन तमाम चीजें को लेकर जिस तरह से आरोप लग रही है वो वाकई में है?
सबसे पहला तो बात कि बॉर्डर का जो इशू है वो केंद्र सरकार का है और लगातार केंद्र में शासन अभी तीसरी टर्म में आपकी BJP है। झारखंड बनने के बाद चाहे वो साहेबगंज हो, पाकुड़ हो, जब भी ऐसे केसेस कहीं भी उजागर हुए हैं उसमें सरकार या प्रशासन अपना काम किए है। लेकिन लगातार जो संथाल परगना में या फिर राजमहल में जो हार का सामना BJP को करनी पड़ रही है, अब उसे जो है ये लोग दूसरे तरीके से प्रेजेंट कर रहे हैं कि यहाँ पे डेमोग्राफी चेंज हो रहा है, जो कि बिल्कुल मैं उसे एक्सेप्ट बिल्कुल नहीं करूंगा। और सिर्फ और सिर्फ भ्रम पैदा करने का प्रयास किया जा रहा है। और अगर आप देखें तो जो बांग्लादेश की अभी स्थिति है, अगर जीडीपी वाइज देखें, सरकार वहां जो फेरबदल हुई उसके अलावा अगर आप देखें तो बिजनेस वाइज आज हमारे यहाँ से पत्थर जा रहा है, क्लॉथ की जो इंडस्ट्री है पूरे विश्व की सारा का सारा आपका जाकर के वहां पे आकर के बस रहा है। तो जो तुलना अगर हम करें तो मुझे लगता है कि वो बेहतर स्थिति में है रोजगार के मामले में। और केंद्र सरकार 10 साल से ऊपर आपका शासन में रही, क्या रोजगार सृजन, बेरोजगारी या फिर जो भी हमारी पब्लिक सेक्टर है उनमें नियुक्तियां, इन सभी चीजों में वो फेल रही है। मुद्दों को भटकाने का प्रयास लगातार किया जा रहा है कि महंगाई मुद्दा है कि नहीं है, बेरोजगारी मुद्दा है कि नहीं है। यही बांग्लादेशी और धर्म जात करके जो है ये लोगों को भटका रहे हैं।
लेकिन इस बार चुनाव का जो मुख्य मुद्दा है, खासकर हम BJP की अगर बात करें तो आप देखेंगे केंद्रीय कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान, हिमंता बिश्व शर्मा जो कि असम के सीएम हैं, या फिर पार्टी के जो अन्य नेता है झारखंड के, वो संथाली फोकस किए हुए हैं और उनका ये कहना कि हमारे मैनिफेस्टो में ये होगा कि हमारी सरकार अगर बनती है तो सबसे पहले हम बांग्लादेशी घुसपैठ को खत्म करेंगे। तो लेकिन टारगेट उनका संथाली है, क्योंकि जो भी आज के तारीख में जो भी उनके कार्यक्रम शुरू होते हैं, चाहे वो परिवर्तन यात्रा की बात कर ले, संथाल भोगनाडीह से कर रहे हैं आजकल, संथाल को फोकस किए हुए हैं, तो क्या लगता है कि आने वाले चुनाव में वो JMM की सीटों पर सेंधमारी करेगी?
सबसे पहली बात, बांग्लादेशी रहेंगे तब ना उनको खत्म करेंगे। ये तो भय एक पर, पर, तरह का ये बनाने का प्रयास किया जा रहा है और स्पेशली कुछ समाज के प्रति। और दूसरी बात कि झारखंड से बाहर के आए हुए नेता झारखंड का विकास कर लेंगे या यहाँ का जो है परिवर्तन कर देंगे, मुझे नहीं समझ में आता है।
झारखंड में चुनाव की घोषणा और आचार संहिता लगने से पहले आरोप प्रत्यारोप का दौर लगातार जारी है। झारखंड मुक्ति मोर्चा ने भारतीय जनता पार्टी पर जमकर हमला बोला है। BJP द्वारा संथाल परगना में उठाए जा रहे बांग्लादेशी घुसपैठ मामले पर संथाल परगना से झारखंड मुक्ति मोर्चा के नेता और सांसद vijay hansda ने कहा है कि BJP पहले यह दिखाए कि संथाल परगना में कहां पर घुसपैठ है। वहीं vijay hansda ने कहा है कि यह सब चुनावी प्रोपेगेंडा है। चुनाव आते ही BJP को झारखंड में घुसपैठ दिखाई दे रही है। देखिए पूरी रिपोर्ट।
झारखंड विधानसभा चुनाव से ठीक पहले आरोप प्रत्यारोप का दौर जारी है। सत्ता पक्ष हो या विपक्ष, लगातार क्षेत्रों का दौरा कर रहे हैं। झारखंड मुक्ति मोर्चा की जो सरकार है, यानी hemant soren की सरकार है, महिलाओं को लेकर मैया सम्मान योजना लागू की है, महिलाओं को सौगात दे रही है। लेकिन दूसरी ओर भारतीय जनता पार्टी उसी की पैरेलल में गोगो दीदी योजना लेके आएगी। जब उसकी सरकार बनेगी तब वो महिलाओं को इसकी सौगात वो देंगे। तमाम मुद्दों को समझेंगे हम। vijay hansda जो साहिबगंज से सांसद है, बड़े चेहरे भी हैं और चुनाव में लगातार आरोप प्रत्यारोप का भी दौर है, देखा जा रहा है। लेकिन डेमोग्राफी की जो बात करती है भारतीय जनता पार्टी या फिर बांग्लादेशी घुसपैठ को सरकार छूट दे रखी है, चूंकि आप संथाल से हैं, एक बड़े चेहरे भी हैं पार्टी के और आप सांसद भी लगातार रहे हैं साहिबगंज से, तो क्या लगता है राजमहल में वाकई में इन तमाम चीजें को लेकर जिस तरह से आरोप लग रही है वो वाकई में है?
सबसे पहला तो बात कि बॉर्डर का जो इशू है वो केंद्र सरकार का है और लगातार केंद्र में शासन अभी तीसरी टर्म में आपकी BJP है। झारखंड बनने के बाद चाहे वो साहेबगंज हो, पाकुड़ हो, जब भी ऐसे केसेस कहीं भी उजागर हुए हैं उसमें सरकार या प्रशासन अपना काम किए है। लेकिन लगातार जो संथाल परगना में या फिर राजमहल में जो हार का सामना BJP को करनी पड़ रही है, उसे जो है ये लोग दूसरे तरीके से प्रेजेंट कर रहे हैं कि यहाँ पे डेमोग्राफी चेंज हो रहा है, जो कि बिल्कुल मैं उसे एक्सेप्ट बिल्कुल नहीं करूंगा। और सिर्फ और सिर्फ भ्रम पैदा करने का प्रयास किया जा रहा है। और अगर आप देखें तो जो बांग्लादेश की अभी स्थिति है, अगर जीडीपी वाइज देखें, सरकार वहां जो फेरबदल हुई उसके अलावा अगर आप देखें तो बिजनेस वाइज आज हमारे यहाँ से पत्थर जा रहा है, क्लॉथ की जो इंडस्ट्री है पूरे विश्व की सारा का सारा आपका जा करके वहां पे आकर के बस रहा है। तो जो तुलना अगर हम करें तो मुझे लगता है कि वो बेहतर स्थिति में है रोजगार के मामले में। और केंद्र सरकार 10 साल से ऊपर आपका शासन में रही, क्या रोजगार सृजन, बेरोजगारी या फिर जो भी हमारी पब्लिक सेक्टर है उनमें नियुक्तियां, इन सभी चीजों में वो फेल रही है। मुद्दों को भटकाने का प्रयास लगातार किया जा रहा है कि महंगाई मुद्दा है कि नहीं है, बेरोजगारी मुद्दा है कि नहीं है। यही बांग्लादेशी और धर्म जात करके जो है ये लोगों को भटका रहे हैं।
लेकिन इस पर चुनाव का जो मुख्य मुद्दा है, खासकर हम BJP की अगर बात करें तो आप देखेंगे केंद्र कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान, हिमंता बिस्वा शर्मा जो कि असम के सीएम हैं, या फिर पार्टी के जो अन्य नेता है झारखंड के, वो संथाली फोकस किए हुए हैं और उनका ये कहना कि हमारे मैनिफेस्टो में ये होगा कि हमारी सरकार अगर बनती है तो सबसे पहले हम बांग्लादेशी घुसपैठ को खत्म करेंगे। तो लेकिन टारगेट उनका संथाली है, क्योंकि जो भी आज के तारीख में जो भी उनके कार्यक्रम शुरू होते हैं, चाहे वो परिवर्तन यात्रा की बात कर ले, संथाल भोगनाडीह से कर रहे हैं आजकल, संथाल को फोकस किए हुए हैं, तो क्या लगता है कि आने वाले चुनाव में वो JMM की सीटों पर सेंधमारी करेगी?
सबसे पहली बात, बांग्लादेशी रहेंगे तब ना उनको खत्म करेंगे। ये तो भय एक पर, पर, तरह का ये बनाने का प्रयास किया जा रहा है और स्पेशली कुछ समाज के प्रति। और दूसरी बात कि झारखंड से बाहर के आए हुए नेता झारखंड का विकास कर लेंगे या यहाँ का जो है परिवर्तन कर देंगे, मुझे नहीं समझ में आता है।